हेई गर्ल्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज की वीडियो में मैं आपकी शेयर करने वाली हूँ इंडियन वेडिंग गेस्ट मैकप लूक आप कहीं शादी में जा रहे हो छोटे मोटे फंक्शन्स में जा रहे हो तो आप ये वाला मैकप लूक ट्राइ कर सकते हो मैंने सभी प् करता है और ये प्राइमर का प्राइमर यूज करूंगी और आपको प्राइमर यूज नहीं करना हो तो आप इसकी जगह पर एलोवेरा जयल भी यूज कर सकते हो मैं यहाप डैबिंग मोशन में पूरी पेड़े पर अपलाइ करूंगी इसके बाद मैं यहां पर यूज़ करूँगी लैक में की CC क्रीम अगर आपको थोड़ा ज्यादा गवरेज चाहिए तो आप फांडेशन का भी यूज़ कर सकते हो मैं यहां पर डॉट डॉट करके फूरे फेस पर CC क्रीम को अपलाई करूँगी अब मैं वेट ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड करूँगी अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो आप इसे फिंगर की हेल्प से या फिर ब्रॉश्ची हेल्प से भी अपलाई कर सकते हो अगर आपको ज्यादा डार्क सकल से तो आप कंसिलर यूज़ कीज़े मैं आप पे CC क्रीम को ही अपलाई करूँगी और वेट ब्लेंडर की हेल्प से उसे ब्लेंड करूँगी नेक्स्ट या पे मैं मैक स्टूडियो फीक्स पाउडर की हेल्प से अपने बेज को सेट करूँगी ओके सो मैं नेक्स्ट है पे ब्रॉंजर नेक्स्ट है पे ब्लश मैं या पे मैक का ब्लश यूज़ कर रही हूँ इसे मैं अपने चीक्स पर और थोड़ा सा नोज पर भी अपलाई करूँगी ओके सो मैं नेक्स्ट है पे हाइलाइटर मैं यहाँ पे मेबलीन की कॉंटर प्लस हाइलाइटर स्टीक यूज़ करूँगी इससे मैं अपने चीक बॉन्स पर और थोड़ा सा ब्रीज अप दे नोज पर अपलाई करूँगी ओके सोब बारी आई मेकप की मैं याप पे हुडा ब्यूटी का आईशेडो पैलेट यूज करूँगी अब मैं इस वाले लाइट ब्राउन शेड को अपने पूरी लीड पर अपलाई करूँगी इसके बाद मैं यह वाले थोड़े से डार्क ब्राउन शेड को अपनी क्रीज पर अपलाई करूँगी बाद मैं ये वाले शेड़ को अपने आउटर वी पर अपलाई करूँगी अब मैं यूज़ करूँगी निका केकी लिक्विड आई शेड़ो इसको मैं अपनी हाफ आई लिड पर अपलाई करूँगी और ब्रश की हेल्प से सेट करूँगी अब मैं सभी शेड़ को अपनी लोर लाइन पर अपलाई करूँगी नेक्स्ट एप आई लाइनर मैंने यहाँ पर मेबलिन की आई लाइनर यूज़ की है नेक्स्ट एप काजल मैं यहाँ पर प्लम की काजल यूज़ कर रहे हूं अब बारी मस्करा की मैंने यहाँ पर यूज़ की मेबलिन की वाटर प्लम मस्करा उसे मैं अपनी अपर लेशिश और लोर लेशिश पर अपलाई करूँगी नेक्स्ट है पर आईब्रोज मैं यहाँ पर नाइका की आईब्रोज पैंसिल यूज़ कर रहे हूँ इस वाले शेड को अपने आईस के इनर कॉर्नर पर अपलाई करूँगी और थोड़ा सा ब्राव बॉन पर अपलाई करूँगी ओके अब मैं अपलाई करूँगी लीप लाइनर मैंने यहाँ पर मैक की लीप लाइनर यूज़ की है इसके बाद मैं अपलाई करूँगी लिप्स्टिक मैं यहाँ पे NYX की लिप्स्टिक यूज़ कर रही हूँ सो हमारा मैक अप हो गया है मैं यहाँ पे अपना डूपटा और येरिंग्स को डालूँगी सो यह है मेरा फाइनल लूप आई होप मेरे ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए अब हम मिलते हैं हमाई नेक्स टूडियो में तब तक बबाई